आपके अपने channel Vikas Guru mathematics analysis में एक और बेहतरीन क्वेश्चन लेकर आप लोग के समक्ष हाजिर है। टाइम एंड वर्क से रिलेटेड क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है? Two tap P and Q can fill a empty tank. हम समझाते हैं बातों को हिंदी में कि एक टैंक है, ध्यान से समझिएगा, एक टैंक है और इस टैंक को, ये टैंक सिलेंड्रिकल है क्यूबॉइड शेप का है या क्यूबिकल शेप का है, वो उससे बहस नहीं है। इस टैंक को P नाम का जो टैप है, यानी कि P नल, नल, P नाम का कोई नल जो है, इसको भरने में समय लेता है, समय लेता है, ध्यान से समझिएगा, फिफ्टीन आवर, फिफ्टीन आवर्स का समय लेता है। दूसरा टैप लगा हुआ है, टैप लगा हुआ है, दूसरा नल लगा हुआ है। नल का फिगर उतना अच्छा नहीं बना रहे हैं, लेकिन सॉल्यूशन अच्छा से समझा देंगे, ठीक है। ठीक, ये जो समय ले रहा है यह ले रहा है थर्टी आवर्स का समय। कितना ले रहा है? थर्टी आवर्स का समय, ठीक है। आगे पढ़ते हैं। रिस्पेक्टली का मतलब होता है लगातार। टैप P जो समय ले रहा है वह कितना ले रहा है? थर्ट, सॉरी फिफ्टीन आवर। Q जो ले रहा है वह ले रहा है thirteen hour, sorry thirty hour. Both taps were opened at four A M, मतलब सुबह चार बजे दोनों टैप को, दोनों, दोनों नल को खोल दिया गया। And another, another same time tap Q was closed, ठीक है। और उसके बाद क्या किया गया? सेम टाइम बोला जा रहा है टैप Q वाज क्लोज्ड, ठीक है। It was founded that the tank was full at four P M, और ऐसा करने के बाद चार बजे वह टैंक भर जाता है, भर जाता है। What time was tap Q shut, किस समय Q टैप को शट किया गया, बंद किया गया, हमें यह बताना है, ठीक है। कुछ समय बाद, आफ्टर सम टाइम्स, कुछ समय बाद Q को बंद कर दिया गया है, तो कितना देर बाद बंद किया गया है वह पहले निकाल लेंगे तो हमें पता चल जाएगा कितना बजे बंद किया गया था। तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, घबराना बिल्कुल नहीं है। तो हमें यह बात पता है कितना लग रहा है समय भरने में, फिल करने में टैंक को, तो P को लग रहा है, P को लग रहा है फिफ्टीन आवर्स का समय लग रहा है, फिफ्टीन आवर्स का समय लग रहा है टैंक को भरने में। Q टैप को लग रहा है समय थर्टी आवर्स, कितना लग रहा है? थर्टी आवर्स का समय लग रहा है। बहुआ वाला मेथड से बनाते हैं। Work done, work done by tap P in one hour, P in in one hour. एक आवर में टैप P जो है वह कितना वर्क करेगा, तो वन बाई फिफ्टीन वर्क करेगा, वन बाई फिफ्टीन वर्क करेगा। बात करते हैं यहाँ पे हम लोग एक चीज़ और लिखते हैं टाइम का। टाइम क्या लगना है देखिएगा, शाम सुबह चार से बज के शाम चार तक चला है, शाम चार तक चला है और टैंक भर चुका है। टाइम जो लगना है चार बजे सुबह से चार बजे शाम तक ट्वेल्व आवर समय लग रहा है, ट्वेल्व आवर्स का समय लग रहा है, ठीक है। तो work done by tap P in one hour, work done by tap P in twelve hours, twelve hours में क्या करेगा, one by fifteen multiply twelve, that means twelve by fifteen. बबुआ ये सब ठीक है, ट्वेल्व है, ठीक है, ट्वेल्व बाई फिफ्टीन हो जाएगा। क्लियर है, क्लियर है बिल्कुल। काटने पर काट देना है, थ्री से यह कट जाएगा फोर टाइम्स, थ्री से यह कट जाएगा फाइव टाइम्स, यानी कि फोर बाई फाइव पार्ट को भरेगा वह ट्वेल्व आवर में, ठीक है। कुछ समय बाद टैप Q को बंद कर दिया जाए, वो समय हमें नहीं पता है, वो समय हमें नहीं पता है, ठीक है। तो वह बात हम लिख देते हैं, लिख देते हैं working hour, working hours of tap Q via X hour. क्या मान लिए हम लोग, एक्स आवर है वर्किंग आवर जो है एक्स घंटे तक चला है, उसके बाद Q बंद हो गया है, Q जो था वह बंद हो गया है। तो हम बोलेंगे कि work done by tap Q in one hour, one hour में टैप क्या करेगा, वन बाई थर्टी पार्ट करेगा, क्योंकि Q को लगना था समय थर्टी आवर का। तो work done by tap Q in X hour, तो एक्स आवर में क्या हो जाएगा, one by thirty multiply X, यानी एक्स बाई थर्टी। क्लियर है, डाउट नहीं होना चाहिए। एक्स बाई क्या हो गया, थर्टी हो गया है। काम हमें करना है क्या चीज़, एक नल को भरना है। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हम बोल पाएंगे ये दोनों मिल करके भर रहा है, four by five plus X by thirty part मिल करके भर रहा है एक टैंक को। एलसीएम यहाँ से मेरे हिसाब से तो थर्टी ही आएगा, तो थर्टी ही आएगा, ठीक है। फाइव के टेबल में थर्टी कितना टाइम्स आ जाता है, सिक्स टाइम आता है। सिक्स को फोर करने पे ट्वेंटी फोर हो जाता है, plus x is equal to, sorry is equal to one. This implies twenty four plus x is equal to thirty.
This implies x is equal to thirty plus का ट्वेंटी फोर इधर आया तो माइनस का ट्वेंटी फोर। तो हमने यहाँ से देखा x is equal to आ जाता है six, x is equal to आ जाता है सिक्स, यानी टैप Q जो था वह सिक्स आवर तक वर्क किया था। और सुबह चला था कितना बजे, तो सुबह चला था कितना बजे, तो हम ये बात बोल सकते हैं क्या कि छः घंटा तक काम किया था कौन, छः घंटा तक काम क्या किया था टैप, किसने काम किया, working hour of tap Q। तो बोल देंगे यह बात कि working hour, working hours of tap Q is equal to six hour, छः घंटा तक काम किया था कौन, टैप Q काम किया था छः घंटा। चला था कब, सुबह चार बजे। यानी क्या पूछा जा रहा है, what time was tap Q shut, तो वह टाइम क्या हो जाएगा, चार बजे सुबह से देखते हैं छः घंटा क्या बज जाता है, दस ए एम हो जाता है, दस ए एम। तो ten A M time, ten A M time was tap Q shut, यानी कि टैप Q को बंद कर दिया गया। उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा, ठीक है।